अभिलाशी ग्रूप के अध्यक्ष डॉक्टर आर्के अभिलाशी ने किया उन्होंने कहा के शिक्षन के क्षेत्र में उच गुणवत्ता प्राप्त करने के लिए अध्यापकों के प्रशिक्षन के इस तरहे के इंडक्षन कारिक्रम समय समय पर आयोजित किये जाते रहने चाहिए इन कारिक्रमों को आयूजित करने के पीछे के उद्देश्य पर भी उन्होंने अपने विचार रखे कारिक्रम के पहले दिन बतौर रिसूर्स परसन रोशन लाल ने अपने विचार Essential Skills in Teaching विशेई पर प्रस्तुत के उन्होंने शिक्षन के एक शेत्र में शिक्षन कौशल में सुदहार करने की प्रेरणा दी और इन्नोवेशन का स्मय है शिख्सा जगत में नए नए इटाग्धारा में बन परही है नए नए विश्कारबोरे में भाराद सरकार की मांतल परदेश सरकार द्वरफी नई एज़िशन पॉल्सी भी उप्लिमेंट किये जा रही है और इसके सदर में बिभीन ओर्गिनाइजेशनों दारा बिभीन संस्था दारा न्यू एज़िशन पॉल्सी के ओपर भी विजात मस्थ जा रहा है ताकि उससे हमारे देश को स्माज को ला बिल सके और इसी कड़ी में एक अध्यापक के लिए नई टेक्निक सिखना शिक्सा के प्षेतर में भारत बर्स में भारत बर्स के भारत दूसरे देशों में क्या हो रहा है इन सब पर विचार मस्थ करने के लिए जो इस प्रकार का जो आपने खकल्टी डॉर्मेंट प्रोग्राम रख और इस प्रकार के प्रोग्राम से मुझे विश्वास है कि आप नई टेक्निक सिखेंगे एजुकिशन के क्षितर में जो आप योगदान देरे हैं और अधिक योगदान देरे का आपरियास रहेगा दिवे हिमाचल टीवी के लिए नेर चौक से राजु धलारिया के रिपोर्ट हिमकैप्स इंस्टिट्यूट ओफ प्रोफेशनल एजुकेशन बढ़ेडा जिलाउना में वकालत्व नर्सिंग कोर्सों में दाखिला प्रक्रिया शुरू दाखिला पहले आओ पहले पाओ के आधार पर होगा हिमकैप्स संस्थान में बीए ललबी और ललबी की कोर्स करवाई ज़ा रहे हैं संस्थान हिमाचल प्रदेश विशुविद्याले वबार काउंसल ओफ इंडिया से मानिता प्राप्त है हिमकैप्स संस्थान में नर्सिंग कोर्सों के लिए भी दाखिले शुरू है नर्सिंग संस्थान इंडियान नर्सिंग काउंसल दिली वब्रदेश विशुविद्याले से मानिता प्राप्त है नर्सिंग कोर्स में चात्राओं के लिए B.S.C. नर्सिंग, G.N.M., A.N.M. और पोस्ट बेसिक नर्सिंग कोर्स करवाए जा रहे हैं दाखिले के लिए संपर्क करें हिमकैप्स इंस्टिटूट ओफ प्रोफेशनल एजुकेशन बढ़ेडा तहसील हरोली जिला उना अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 01975282206 या 9817938904 पर या जाए हिमकैप्स की वेबसाइट www.himcaps.org पर